तो इसी को मैं जो कॉलिंग, गेमिंग, एडिटिंग हर चीज के लिए यूज लेता हूँ। क्या मैं इससे जो सेटिस्फाई हूँ? जब मैंने इसको पहले ही दिन से यूज किया तो मेरे को इसमें पहली चीज जो खराब लगी। हेलो फ्रेंड्स, वीवो का एक ब्रांड है iQOO, और iQOO ना परफॉर्मेंस सेंट्रिक फोन बनाती है जस्ट लाइक गेमिंग के लिए। और हाँ, मैंने एक चीज और नोटिस की है कि iQOO के जो फोन होते हैं वो ऐसे फ्लैगशिप होते हैं, जस्ट लाइक बीस हजार से नीचे सिर्फ एक ही फोन है iQOO का, वो है iQOO Z6। जितने भी iQOO के फोन आते हैं ऑनलाइन ही मिलते हैं, ऑफलाइन जितने भी इनके ऑफिस होते हैं वहां पर नहीं मिलते हैं। सर्विस सेंटर जितने भी है वीवो के, वे सभी जो है iQOO के लिए भी सर्विस सेंटर के लिए माने जाते हैं, क्योंकि ये एक सब ब्रांड है। और हाँ, अभी ना कुछ दिनों पहले इस iq9 का मेरे ना कैमरा ग्लास डैमेज हो गया था, तो उसको ऐसे रिपेयर करवाने के लिए मैंने कॉल किया था कंपनी वालों को। तो मैंने उनको बोला मेरे पास iq9 legend है, 5G legend. तो उन्होंने बोला ठीक है, आपका जो कैमरा ग्लास है दो तीन दिन में अवेलेबल हो जाएगा। फिर दो तीन दिन बाद में उनका कॉल आया कि भी सर आपका जो है ग्लास इसका अवेलेबल हो गया। तो मैं वहाँ पर गया, वहाँ पर सर्विस सेंटर पर मैंने फ़ोन दिया और उन्होंने बोला एक घंटा लगेगा इसको तैयार कर देंगे। तो मैंने एक घंटे तक वेट किया। बीस पंद्रह मिनट बाद में उन्होंने बोला कि वो फ़ोन वो है ही नहीं जिसका हमारे पास ग्लास आया, यानी उन्होंने बोला कि आपने रॉन्ग मॉडल नंबर हमारे पास जो है लिखवा दिया है। तो फिर मैंने बोला जी नहीं सर, मैंने तो सही बोला था, आपसे कोई मिस्टेक हो गई। तो उन्होंने बोला कि भाई अभी तो ये हो नहीं पाएगा, एक सप्ताह आपको और रुकना पड़ेगा। तो मैंने बोला यार अभी मैं एक सौ तीस किलोमीटर चला करके आया हूँ। अब ये चीज मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जो वीवो वगैरह के सर्विस सेंटर होते हैं वहां पर जितने भी वर्कर्स होते हैं उनको इतना नॉलेज नहीं होता फोन का कि कौन सा मॉडल क्या, वो सिर्फ अपनी सर्विस करते हैं, जो आ गया वो बता दिया, जो जितनी उनकी ट्रेनिंग होती है उन, उनका उस चीज में इंटरेस्ट ही नहीं होता है कि क्या स्पेक्स है फोन के। बस उनके पास फोन आ गया, वो रिपेयर, रिपेयर कर दिए। दो चार दिन बाद में उनका कॉल आया, मैं वापस गया, वहां पर ग्लास चेंज करवा दिया, कर दिया इन्होंने ग्लास चेंज, पर कंपनी जैसा नहीं किया, लाइक उनसे बढ़िया मैं खुद कर लूं। अब आप लोग कहोगे कि यार क्या दिक्कत है, तो यहाँ पर ना पैकेजिंग होती है, ग्लास ना पूरा पीछे से हटता है, ये बैक साइड का है ना, ऐसे हीट करके इसको निकालते हैं, उसके बाद ग्लू से इसको वापस चिपकाया जाता है और ऐसे रबड़ से इसको जो है ना पैक कर दिया जाता है दो तीन घंटे के लिए। तो मेरे को यहाँ पर एक दिक्कत आई है कि ये यहाँ पर एक ब्लैक ब्लैक सी आपको बॉर्डर दिख रही होगी। जब ये नया नया था ना तो यहाँ पर ये बॉर्डर नहीं आती थी। अभी मेरे को ना ऐसे यहाँ से ये, ये यहाँ पर आप नोटिस कर नहीं पा रहे होगे, मैं बिल्कुल आंखों से देख पा रहा हूँ। इसको ऐसे दबाएं ना तो ऐसे ये गायब हो जाएगी। अभी देख, देखो आपको बताता हूँ मैं, ये गायब हो गई और इसको ऐसे छोड़े तो ये ऐसे ऊपर से वापस उठ जाती है। अभी मेरा जो फोन है वाटर प्रूफ नहीं रहा, अगर इसी को मैं मेरे घर पर करता खुद, उनसे ज्यादा बेटर तरीके से कर पाता। अब चलो ये सारी बातें तो जो है सर्विस सेंटर की हो गई। फोन कैसा चलता है, कैसी इसकी जो है फीडबैक है, मैंने आठ महीने से इसको यूज़ कर रखा है और अभी भी कर ही रहा हूँ। मेरा जो है ये प्राइमरी फ़ोन है तो इसी को मैं जो है कॉलिंग, गेमिंग, एडिटिंग हर चीज़ के लिए यूज़ लेता हूँ। क्या मैं इससे जो सेटिस्फाई हूँ? जब मैंने इसको पहले ही दिन से यूज़ किया तो मेरे को इसमें पहली चीज़ जो खराब लगी वो थी भाई इस फ़ोन की डिस्प्ले। ये एक एमोलेड डिस्प्ले है और इससे पहले मैंने जो फ़ोन यूज़ किया था उसके ऊपर एलसीडी डिस्प्ले लग रखी थी। जब भी मैं नाइट में उसको चलाता था तो मेरी जो आंखें थी ना ऐसे दुखती नहीं थी। इस डिस्प्ले को जब भी मैं चलाता हूँ ना तो ऐसे सर भारी भारी सा हो जाता, हेडेक होने लगती है। ये चीज मैंने इसमें नोटिस की है। और कलर वगैरह, ब्राइटनेस और ओवरऑल जो भी डिस्प्ले की क्वालिटी है वो बढ़िया है। अगर फोन के स्क्रीन कलर सेटिंग के अंदर जाएं तो यहाँ पर दे रखा है एक प्रो मोड। प्रो मोड में बेसिकली होता क्या है, ये कलर बिल्कुल डल दिखाता है और अगर हम स्टैंडर्ड पर कर दे तो ये कलर एकदम पंच से दिखाता है और ब्राइट के ऊपर कर दे तो और भी ज्यादा जो पंची कलर दिखाता है। मैं इसको प्रो के ऊपर रखता हूं क्योंकि मेरे को फोटोग्राफ्स वगैरह एडिट करनी पड़ती है इसके अंदर। अब मैं आपको एक डिफरेंस बताता हूं। जैसे ही मैं ऐसे यूट्यूब के अंदर जाता हूं तो ये कलर शिफ्ट करता है और जैसे मैं ऐसे यूट्यूब से बाहर आ जाए तो कलर वापस जो है डल हो जाते हैं। जैसे हम YouTube के अंदर जाते हैं तो कलर एकदम से ऐसे बूस्ट करते हैं। तो ये टेक्नोलॉजी मेरे को इसकी काफी बढ़िया लगी कि हम YouTube के अंदर जाएं तो वहां पर हमको कलर बिल्कुल पंची मिले। और अगर हम कोई एडिटिंग टूल यूज कर रहे हैं जस्ट लाइक अडोबी लाइटरूम या फिर काइनमास्टर, वहां पर हमको कलर एकदम एक्यूरेट दिखाती है ये डिस्प्ले। ये जो मेरे हाथ में आप चार्जर देख रहे हो ये 120 वोल्ट का चार्जर है। इसी को देख करके मैंने इस फोन को खरीदा था क्योंकि ये चार्जर फोन को लगभग 18 से 20 मिनट में फुल चार्ज कर देता है। अगर इन्वायरमेंट बहुत ज्यादा गर्म है तो 25 मिनट भी लग सकते हैं। परफॉर्मेंस की बात करें तो भाई ये फोन खुद एक gaming phone है और like day to day life की अगर हम बात करें तो वहां पर भी काफी बढ़िया परफॉर्म करता है। कभी भी लेग जिटर कुछ भी नहीं आता है और पबजी में 90 FPS तक गेम को चला देता है जो कि आईफोन 11 नहीं करता है। और हाँ, पहले मैं जो है आईफोन 11 ही खरीदने वाला था, बस इसके चार्जर और डिस्प्ले को देख करके मैंने जो है इसी को खरीदा। और अगर हम फोटोज की बात करें तो भाई मेरे को इसके फोटोज भी काफी बढ़िया लगते हैं। खासकर तो इसका जो 50 mm लेंस दे रखा है वो मेरे को काफी बढ़िया लगता है। 13 मेगापिक्सल का 50 mm लेंस दे रखा है जिससे एकदम डीएसएलआर जैसी फोटो हो जाती है। अगर हम डे लाइट में तस्वीरें खींचते हैं तो बिल्कुल एकदम डीएसएलआर जैसी फोटो हो जाती है। हालांकि क्लियरिटी थोड़ी सी डीएसएलआर से कम आती है, पर हाँ फोटो जस्ट लाइक इंस्टाग्राम पर अगर आपको अपलोड करनी है वो सारी कंडीशन में ये आईफोन 12 वगैरह को भी पीछे छोड़ देता है। तो अभी मैंने इसके कैमरे की तारीफ की, अब मैं इसके कैमरों की कुछ बुराइयां बता देता हूँ। अगर आपको वीडियो करना है तो आप जो है 30 फ्रेम तक अल्ट्रा वाइड से शूट कर सकते हो। 60 फ्रेम कर दोगे, जस्ट लाइक 1080 पर 60 फ्रेम कर दोगे तो एक दिक्कत आ जाएगी, अल्ट्रा वाइड यहाँ से जो है गायब हो जाएगा, सिर्फ जो है टेली और यहाँ पर जो है नॉर्मल कैमरा हमारे पास यहाँ पर रहेगा। और अगर हम बात करें 4K की तो 4K में ना इमेज स्टेबलाइजेशन ही गायब हो जाता है अगर हम 60 फ्रेम पर वीडियो शूट कर रहे हैं। अगर हम 30 कर देंगे तो जो है इमेज स्टेबलाइजेशन यहाँ से हम जो अनेबल कर सकते हैं और डिसेबल भी कर सकते हैं। यानी कि वीडियो के लिए ये फोन इतना ज्यादा बेटर नहीं है जितना कि एक आईफोन होता है, पर हाँ फोटोज में ये जो है आईफोन को बीट कर देता है। जब मैंने शुरू शुरू में इस फोन को लिया और मेरा जो पुराना वाला फोन था उसको बेचा और इसका जब वाइड एंगल मैंने कंपेयर किया अदर किसी भी कैमरे से या फिर फोन से, तो इसका जो कैमरा है ना वाइड एंगल, वो इतना वाइड ही नहीं है। अभी मैंने इस पर वाइड एंगल लेंस लगा रखा है, अगर मैं इसका इमेज स्टेबलाइजेशन यहाँ से बंद कर दूं तो आप देखो कितना ज्यादा वाइड हो गया। अभी देखो, ये देखो हाथ आ रहा है बैकग्राउंड में, जस्ट लाइक ये यहाँ पर हाथ ला रहा हूं तो भी आ रहा है। अगर हम इमेज स्टेबलाइजेशन ऑफ कर, आ, ऑन कर दें वापस, तो अभी आप देखो कितना फर्क पड़ गया। तो ये एक दिक्कत मेरे को इसमें देखने के लिए मिली है। अगर आप प्रो वीडियोग्राफर नहीं हो तो इन चीजों से आपको बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ेगा कि कितना वाइड है, कितना टेली है, वीडियो बढ़िया बनता है, इमेज स्टेबलाइजेशन काफी बढ़िया है। और हाँ, इसमें जो है एंड्रॉइड 12 आता है तो मेरे को काफी दिनों तक इसमें जो है काइन मास्टर क्रैक वाला नहीं मिला। अगर आप क्रैक एप्लीकेशन यूज करते हो काइन मास्टर वगैरह तो अब तो अवेलेबल है, पर काफी दिनों तक मेरे को जो है क्रैक काइन मास्टर नहीं मिला। और हाँ गाइज, मैंने एक चीज और नोटिस की है इस फोन में कि जब भी हम व्हाट्सएप वगैरह पर स्टेटस वगैरह डालते हैं तो उसका जो कॉर्नर होता है ना, जस्ट लाइक हम कोई बड़ा वीडियो स्टेटस पर डालते हैं तो वो कटिंग आती है ना, जस्ट लाइक हमको इसको यहाँ से कटिंग करना है तो जस्ट लाइक आप देख पा रहे हो ऐसे बाहर आ गए। ये वाली चीज मेरे को काफी ज्यादा रिग्रेटिंग लगी है इस वाले फोन में। काफी बार मेरे को इसके वजह से भी दिक्कत आती है। और इसकी एक कमी बताता हूं मैं आपको, अगर मैं ओटीजी के थ्रू जस्ट लाइक डीएसएलआर वाले बड़े कार्ड लगा करके काइन मास्टर पर एडिट करूं तो काइन मास्टर में इसका फोल्डर ही शो नहीं होता। मैंने हजार तरीके देख लिए पर मेरे को उसका कोई भी सॉल्यूशन नहीं मिला। 40000 का फोन लेने के बाद भी जो मेरा 15000 का फोन था और जो भी मेरे पास अब भी फोन है वो सभी सपोर्ट करते हैं ओटीजी कनेक्शन को, पर ये नहीं करता है। ये मेरे को इसकी सबसे घटिया बात लगी और इसके कारण मैं इस फोन को जो है यूज भी सही तक ज़्यादा दिन तक अब नहीं करूंगा। अगर आपका भी ओटीजी से कोई भी काम होता है लाइक एडिटिंग वगैरह वाला, डीएसएलआर की फुटेजेस अंदर लेना बाहर करना, वो सारी हो जाएगी, पर इस कार्ड के साथ लगा करके आप जो है एडिटिंग नहीं कर सकते हो। हालांकि कार्ड अंदर फाइल मैनेजर में शो करता है पर काइन मास्टर में कोई भी फाइल नहीं दिखाती है और व्हाट्सअप की ऐसे एरर आते हैं, व्हाट्सअप की जो भी फाइल्स होती है उनको भी एडिट करते वक्त एरर्स आते हैं। ये कुछ पांच छह चीजें थी वो मेरे को आपको बतानी थी अगर आप आईक्यू का कोई भी फोन लेते हो। और हाँ, एक सबसे बड़ी कमी इसकी वो ये है कि अगर हम फ्रंट कैमरे से ऐसे वीडियो बनाएं तो वहां पर 30 फ्रेम 1080 पर हम वीडियो बना सकते हैं, उसके ऊपर से इमेज स्टेबलाइजेशन नहीं आता तो वो एकदम यूजलेस वीडियो हो जाता है जो लोग ऐसे व्लॉगिंग वगैरह करते हैं उनके लिए। और हाँ, आईफोन हो गया या फिर सैमसंग हो गया, इनमें 4K 60 FPS तक आप वीडियो बना सकते हो, पर इसमें नहीं बना सकते हो ट्रिपल एट प्लस प्रोसेसर होने के बावजूद भी। तो यानी कि इसका जो हार्डवेयर है, अंदर का जो प्रोसेसर है, वो इन चीजों को सपोर्ट कर रहा है, पर इन्होंने ऐसा जो है कैमरा सेटअप ही नहीं लगाया जो कि 30 फ्रेम से ऊपर का वीडियो बना पाए। और हाँ गाइज, आईक्यू से रिलेटेड आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है तो मेरे को जरूर पूछना नीचे डिस्क्रिप्शन में। अगर आपकी कोई भी हेल्प हुई है इस वाले वीडियो से तो इस वाले वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। Okay, bye bye.